सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ खुशी। आज 2 अक्टूबर दिन बुधवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है। आज उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, ब्रह्म योग है और चतुष्पद करण है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन और रात्रि कन्या राशि में गोचर करेंगे। आज सर्वपितृ अमावस्या का श्राद्ध भी है। ज्ञात अज्ञात सभी पितरों का आज श्राद्ध किया जाता है। आज श्राद्ध पखवाड़े का अंतिम दिन है। कल से नवरात्रि का शुभारंभ हो जाएगा। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज उत्तर या पूर्व दिशा की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। यदि इन दिशाओं के अलावा किसी अन्य दिशा की यात्रा करनी आवश्यक है तो यात्रा पर निकलने से पूर्व एक चम्मच दही में शक्कर या गुड़ मिलाकर खाएं। अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। भारतीय ज्योतिष के अनुसार गरीबी, कर्ज और असफलता से तीनों ही ग्रह अधीन है। इसलिए यदि आप बिजनेस में सक्सेस नहीं पा, पा रहे तो ज़रूर आपके जन्मकालीन ग्रह शुभ नहीं होंगे। ज़्यादातर मामलों में देखा जाता है कि जब हमारे जन्म के ग्रह शुभ नहीं होते तो घर का वास्तु भी बिगड़ा हुआ रहता है। ज़्यादातर मामलों में गरीबी तभी आती है जबकि घर में उत्तर पूर्व या दक्षिण पूर्व में वास्तु दोष हो। इसलिए इन ईशान और अग्निकोण को अवश्य वास्तु के अनुसार होना चाहिए, अन्यथा आपको अपनी मेहनत का आधा फल भी प्राप्त नहीं हो पाएगा। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि वालों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वाले लोग जो कुछ करना चाह रहे हैं उसे धरातल पर करें तो सफलता की आशा रखी जा सकती है। आपके निर्णय लेने की क्षमता मजबूत होगी। अपनी वाणी पर बने रहे तो भविष्य में कुछ बेहतर कर दिखाने का सक्षम है आप में। परिश्रम का उत्तम फल प्राप्त होने का योग है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले लोगों की बातों को आज समाज में सुना जाएगा। कोई मुश्किल काम के पूरा होने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार दिखाई देता है। जो पीछे व्यावसायिक संपर्क बने हैं उनमें कुछ हद तक लाभ मिल सकता है। यदि नौकरी करते हैं तो उसमें कुछ बदलाव के संकेत भी मिल सकते हैं। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले लोग जिस कार्य के लिए आप बहुत दिनों से परेशान थे उसमें कुछ सुधार होगा और कार्य के आगे बढ़ने की भी संभावना बन जाएगी, लेकिन अपने प्रयासों में तेजी लाने की जरूरत है। नई-नई योजनाओं को बनाने से बचने का प्रयास करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले लोगों के लिए आपकी राशि से गोचर का चंद्रमा तीसरे स्थान पर होने से भाग्य वृद्धि कर रहा है, लेकिन आज दूसरे ग्रह आपके पक्ष के नहीं है, इसलिए बहुत ज्यादा उम्मीद आपको नहीं रखनी चाहिए। काम पर ध्यान दें, वही आपके लिए ठीक रहेगा। इधर-उधर भटकने से अच्छा है कि अपने काम पर ही ध्यान दें।
सिंह राशि। सिंह राशि वाले लोगों के लिए दिन अच्छा है। आज सोचे गए कार्य की पूर्ण होने की आशा रखी जा सकती है। हालांकि काफी कुछ आपके परिश्रम पर भी निर्भर करता है, लेकिन भाग्य का साथ तो मिल जाएगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी, लेकिन स्वास्थ्य का पाया कमजोर रह सकता है। कन्या राशि। कन्या राशि वाले लोग यदि बिजनेस यात्रा करते हैं तो लाभ होने की संभावना रहेगी। बहुत प्रयासों के बाद आज सफलता मिलने का योग है, इसलिए सावधानी पूर्वक काम करते रहें। कार्यों में सिद्धि मिलने की भी संभावना है। अपने काम पर ध्यान केंद्रित करने से लाभ की मात्रा बढ़ जाएगी। तुला राशि। तुला राशि वाले लोगों को आज कमर दर्द जैसी शिकायत का अनुभव हो सकता है। कोई बुरी खबर मिल सकती है जिसकी कई दिनों से आशंका बनी हुई थी। यदि कोई यात्रा प्रस्तावित है तो उसे कल के लिए स्थगित कर दें, क्योंकि यात्रा के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए आज खर्च की अधिकता बने रहने से शाम तक आर्थिक तंगी का सामना कर सकते हैं, जिससे आपका बजट बिगड़ने का भय रहेगा। नौकरी में ट्रांसफर की कोई आशंका बन सकती है। कुल मिलाकर दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। घर में विवाद की स्थिति भी बन सकती है। धनु राशि वाले लोगों के लिए आज धन की सुविधा बनी रहेगी और सारा दिन हर्षोल्लास का वातावरण रहेगा। किसी धार्मिक स्थान की यात्रा संभव है। पिछले दिनों में लटक रहे कार्यों में भी गति दिखाई देती है। कहीं लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा सकते हैं। बिजनेस में कुछ नया होगा। मकर राशि। मकर राशि वाले लोगों का आज का दिन कुल मिलाकर बहुत अच्छा व्यतीत होना चाहिए, क्योंकि भाग्य स्थान का चंद्रमा शाम तक अवश्य कुछ लाभ की स्थिति बना देगा, लेकिन व्यापार में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। आप बात को संभाल सके तो स्थितियां काफी कुछ आपके पक्ष में हो जाएंगी। kumb राशि। kumb राशि वाले लोग आलस्य का त्याग करें और अपने कार्यों में लग जाए तो शाम तक अवश्य कुछ अच्छा कर पाएंगे। पारिवारिक यात्रा का योग है, लेकिन यदि बिजनेस यात्रा करते हैं तो बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी। वैसे भी आज कोई नया या भारी सौदा ना करें। मीन राशि। मीन राशि वाले लोग जो चल रहा है उसी में सुधार करने की कोशिश करें। हालांकि राशि से सातवां चंद्रमा शुभ होता है, इसलिए ज्यादा खराब दिन नहीं कहा जाएगा। यदि आलस्य त्याग कर परिश्रम करेंगे तो कुछ बड़ी उपलब्धि मिल सकती है। आज के राशिफल में बस इतना ही। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहे PunjabKesari.com के साथ।